Hello and welcome to online school India for library science. एक बार फिर से आप सभी का online school India for library science में जोरदार स्वागत है दोस्तों। मैं लाइब्रेरियन सुमेर सिंह कछावा आज इस स्पेशल क्लास में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। ये क्लास उन विद्यार्थियों के लिए है जो लंबे समय से बिहार राज्य में bihar librarian भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और लंबे समय से इंतजार कर रहे थे कि वैकेंसी कब तक आएगी। जो भी विद्यार्थी इस क्लास को देख रहे हैं, आप सभी से मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि आप लास्ट तक इस वीडियो को देखें, ताकि इस वीडियो के अंदर आपके मन में जो जो सवाल आ रहे हैं उन हर सवाल का आंसर आपको आज ही कंप्लीट मिल जाएगा। तो आप जो भी विद्यार्थी इस क्लास को देख रहे हैं, सबसे पहले हमारे क्लास को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए, ताकि मैं आपके हर कमेंट को अच्छी तरीके से जवाब दे सकूं। जो विद्यार्थी bihar librarian भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उन लोगों को आज मैं बताना चाहता हूं कि आज की जो क्लास के अंदर जितने भी आपके सवाल हैं, चाहे नियमावली हो, चाहे आयु हो, चाहे सिलेबस हो, चाहे Exam pattern हो, या फिर अदर स्टेट के स्टूडेंट्स इसमें फॉर्म भर सकते हैं या नहीं भर सकते हैं, इन तमाम 10-15 जो क्वेश्चंस हैं उनके सारे सवालों का जो आंसर मैं आज आपको देने जा रहा हूं। लास्ट तक आप जो है इस क्लास को देखते रहिए, ठीक है दोस्तों। और जो भी विद्यार्थी हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़ पाए हैं उन सभी से कहना चाहता हूं कि हमारा जो टेलीग्राम चैनल है उस टेलीग्राम चैनल का नाम है OSI for library science, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन के अंदर दे रखा है। आप सभी जो हैं हमारे इस लिंक पर जाइए, इस टेलीग्राम चैनल पर आप जुड़ जाइए। इस टेलीग्राम चैनल पर आपको हर छोटी मोटी अपडेट आपको मिलती रहेगी, ठीक है दोस्तों। आइए शुरुआत करते हैं। और सबसे पहले बिहार के विद्यार्थियों को मैं गुड न्यूज देना चाहता था, चाहता हूं, सॉरी गुड न्यूज देना चाहता हूं दोस्तों। गुड न्यूज ये है कि बहुत सारे विद्यार्थी जो है एक नेगेटिव सोच को लेकर चल रहे थे कि बिहार में कभी नहीं आएगी, वैकेंसी नहीं आएगी। तो बिहार के अंदर मैं बता दूं आपको, आप सबको पता है कि बिहार के अंदर एक लाख सत्तर हजार प्लस टीचिंग स्टाफ की वैकेंसी आ चुकी है, आ चुकी है भाई, ध्यान रखना। टीचिंग पोस्ट ध्यान रखना, कम से कम एक लाख सत्तर हजार टीचिंग पोस्ट आ चुकी है। और जैसा कि आपको पता है कि लाइब्रेरियन नॉन टीचिंग पोस्ट है वो भी जल्द आएगी, उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे, ठीक है दोस्तों। आइए हम शुरुआत करते हैं। पहला सवाल आपके दिमाग में यह है कि bihar librarian की भर्ती परीक्षा की तैयारी करने वाले सभी विद्यार्थियों में पहला सवाल यह है कि नियमावली कब बनकर तैयार आ गई, तैयार होगी। क्योंकि आपको पता है दोस्तों लास्ट वैकेंसी 2008-9 में आई थी, उसके बाद करीबन 14-15 साल के बाद बिहार के अंदर एक बहुत बड़ी भर्ती आ रही है जो है bihar librarian की, उसकी जो नियमावली है तो मेरे यहाँ पर मेरे जो है मेरे यहाँ पर जो बिहार भर्ती bihar librarian भर्ती को लाने वाले जो जो संघर्ष करने वाले जो विद्यार्थी हैं वो मेरे से जुड़े हुए हैं। वहाँ से सूत्रों से पता चल रहा है, पता चला है कि बिहार भर्ती की जो नियमावली है आपको 15 जून से पहले पहले, ध्यान रखना 15 जून से पहले पहले आपको जो नियमावली आपके सामने देखने को मिलेगी। ऐसा ये है जो है वहां से सूत्रों से पता चला, वहां के स्टूडेंट से पता चला। उन्होंने कहा कि भाई टीचिंग पोस्ट की एक लाख सत्तर हजार वैकेंसी आ चुकी है, अब जल्द बिहार में librarian की वैकेंसी देखने को मिलेगी और 15 जून से पहले पहले आपकी ये नियमावली आ जाएगी और इस नियमावली के अंदर पूरा पैटर्न आपको क्लियर पता चल जाएगा। दूसरा सवाल, दूसरा सवाल ये रहेगा सर bihar librarian में कितनी पोस्ट आएगी? तो मैं आपको बता दूं, आपके जो bihar librarian के अंदर जो वैकेंसी है, bihar librarian की जो टोटल पोस्ट है वो आपके करीबन सात हजार प्लस, ध्यान रखना सात हजार प्लस bihar librarian के अंदर वैकेंसी आएगी। जिस तरीके से आज आपने आपको पता चला है कि बिहार के अंदर टीचिंग स्टाफ की एक लाख सत्तर हजार प्लस टीचिंग स्टाफ की वैकेंसी आई है, उसी तरीके से स्पेशल चौदह पंद्रह साल बाद bihar librarian में करीबन सात हजार प्लस वैकेंसी आएगी और इतनी बड़ी वैकेंसी आज़ादी के बाद किसी भी स्टेट के अंदर नहीं आई है। तो आप इस मौके को जो है चूकना मत और अभी से आप तैयारी करना शुरू कर दीजिए। तीसरी चीज है भाई क्वालिफिकेशन। बहुत सारे विद्यार्थी सवाल पूछते हैं कि इसकी क्वालिफिकेशन क्या रहेगी। इसकी क्वालिफिकेशन ये रहेगी, आपके सबके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए, ध्यान रखना। अब ग्रेजुएशन में ध्यान रखना, चाहे वो बीए किया हुआ हो, चाहे वो बीकॉम किया हुआ हो, चाहे वो बीएससी किया हुआ हो, चाहे वो बीटेक किया हुआ हो, कोई भी ग्रेजुएशन हो, चाहे वो बीटेक हो, चाहे वो बीसीए हो, ठीक है ना भाई, बीसीए, तो किसी प्रकार का ग्रेजुएशन किया हुआ होना चाहिए। और ग्रेजुएशन के साथ या तो आपके बीएलएस की भी होनी चाहिए या फिर आपका क्या होना चाहिए, डीएलएस होना चाहिए। ये आपकी क्वालिफिकेशन रहेगी। तो bihar librarian की तैयारी करने वाले विद्यार्थियों, अगर आपके पास ये क्वालिफिकेशन है बीएलएस और डीएलएस, तो आप अभी से तैयारी में लग जाइए। हमारा ऑनलाइन स्कूल इंडिया का एक लोगो है, एक बात है, एक स्टेटमेंट है कि पढ़े उनसे जो खुद सेलेक्ट हो चुका है, ठीक है ना। क्योंकि जो टीचर जिन्होंने जो है LIBRARY SCIENCE में स्ट्रगल किया है, जो librarian बना है, वही आपको जो है सफलता की राह दिखा सकता है। क्योंकि जब भी आपको मौका मिलता है, आप किसी के पास सलाह लेने के लिए जाते हो, सफल आदमी से सलाह लेते हो, असफल आदमी से सलाह लेते हो। ऑब्वियसली जो विद्यार्थी, जो व्यक्ति जो सफल हो चुका है उस फील्ड में, आप उस फील्ड की जानकारी लेने के लिए जाते हो। तो पढ़े उनसे जो खुद सेलेक्ट है। मैं खुद राजस्थान के अंदर जो है librarian पद पर गवर्नमेंट स्कूल के अंदर <coughs> Librarian लगा हूँ, इसलिए मैं आपको ये बात बता रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, आगे ध्यान दीजिए। अगला जो क्वेश्चन है आपका सिलेबस। तो आपका सिलेबस जो बता दूं मैं आपको, इस syllabus library science का जो सिलेबस है, तो LIBRARY SCIENCE के अंदर ध्यान रखना आपका जो सिलेबस है जिसके अंदर आपके फाइव पार्ट्स आएंगे। और फाइव पार्ट्स क्या है, आपका जो सिलेबस होगा वो होगा बीएलएस लेवल का। बिलीफ लेवल के अंदर जो टॉपिक आपने पढ़े हैं, जो बिलीफ लेवल के अंदर जो टॉपिक पढ़े उसी से आपका सिलेबस बनेगा। इसके अंदर पांच पार्ट है दोस्तों। पहला जो पार्ट है जिसका नाम है फाउंडेशन ऑफ LIBRARY SCIENCE। पहला जो पार्ट है जिसका नाम क्या है दोस्तों, फाउंडेशन ऑफ LIBRARY SCIENCE। ये आपको पार्ट तैयार करना। दूसरा जो पार्ट है नॉलेज ऑर्गेनाइजेशन, क्या नाम है दोस्तों, ज्ञान संगठन। दूसरा जो है आपके नॉलेज ऑर्गेनाइजेशन, ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है क्योंकि इसके अंदर दो टॉपिक होते हैं। एक तो होता है क्लासिफिकेशन जिसे हम वर्गीकरण कहते हैं, और दूसरा होता है आपके कैटलॉगिंग। दूसरा क्या होता है, कैटलॉगिंग। ये दूसरा जो पार्ट है ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तीसरा जो पार्ट होता है दोस्तों लाइब्रेरी मैनेजमेंट, पुस्तकालय प्रबंधन, ये आपका तीसरा जो पार्ट है। और चौथा जो पार्ट होता है आपके रेफरेंस एंड इंफॉर्मेशन सर्विस और सोर्स, रेफरेंस एंड इंफॉर्मेशन सर्विस, ठीक है ना भाई, रेफरेंस एंड इंफॉर्मेशन सर्विस, संदर्भ और सूचना सेवा, ठीक है ना भाई, संदर्भ और सूचना सेवा। और पांचवा जो होगा आपका बेसिक कंप्यूटर, क्या होगा दोस्तों, पांचवा जो होता है वो आपका बेसिक कंप्यूटर और लाइब्रेरी ऑटोमेशन। पांचवा जो है आपके बेसिक कंप्यूटर और लाइब्रेरी ऑटोमेशन। तो दोस्तों आपके सामने आपका जो सिलेबस है वो बिलीफ लेवल का है और बिलीफ लेवल के अंदर ये पांच पार्ट बनते हैं आपके कंपटीशन का सिलेबस होगा। इसके अंदर जितने भी छोटे-छोटे टॉपिक हैं वो हम सबको पढ़ना पड़ेगा दोस्तों, ठीक है। ये होगा आपका सिलेबस। अब हम बात करते हैं आपका Exam pattern, ध्यान रखना। तो आपके Exam pattern की बात करें तो हम आपको बता दें कि आपको सफल होने के लिए, आपको इसमें सिलेक्शन होने के लिए, आपका इस व्यक्ति में चयन होने के लिए आपको तीन एग्जाम देने होंगे। कितने एग्जाम देने होंगे भाई? तीन एग्जाम। आपको इस भर्ती में सिलेक्शन होने के लिए कितने एग्जाम देने होंगे? तीन एग्जाम देने होंगे। पहला जो एग्जाम होगा, ध्यान दीजिए, पहला जो एग्जाम होगा जिसे हम कहते हैं फर्स्ट एग्जाम, पहला जो एग्जाम होगा वो होगा आपके LET exam. क्या होगा दोस्तों? पहला जो पेपर होगा, या हम कह सकते हैं पहला जो पेपर होगा वो आपका क्या होगा? LET exam. LET का मतलब क्या होता है? Librarian Librarian eligibility test, eligibility eligibility test ध्यान रखना। पहला जो क्या होगा दोस्तों आपके एलईटी एग्जाम होगा। क्या होगा दोस्तों? पहला जो होगा आपके एलईटी एग्जाम होगा। एलईटी एग्जाम में ध्यान रखना है डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे। टोटल कितने होंगे दोस्तों? डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे, जिसके अंदर सौ क्वेश्चन होंगे आपके सब्जेक्ट के। सौ क्वेश्चन किसके होंगे? सब्जेक्ट। सब्जेक्ट का मतलब होता है LIBRARY SCIENCE. सौ क्वेश्चन होंगे आपके सब्जेक्ट के होंगे और पचास क्वेश्चन होंगे आपके जीके के। पचास क्वेश्चन क्या होंगे भाई? जीके। अब जनरल जीके जनरल नॉलेज के अंदर उन पचास क्वेश्चन के अंदर आपको ध्यान रखना है मैथमेटिक्स भी होगी, रीजनिंग भी होगी, थोड़ा हिंदी भी होगा और बिहार का करंट अफेयर भी होगा और बिहार का जीके भी होगा। तो टोटल आपके कितने होंगे? डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे, ध्यान रखना। तो एलईटी एग्जाम का सिलेबस मैं आपको बता देता हूँ। टोटल आपके डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे, वन फिफ्टी क्वेश्चन होंगे, सौ क्वेश्चन होंगे आपके LIBRARY SCIENCE के होंगे। तो सौ क्वेश्चन आपके ध्यान रखना इन पांच पार्ट में से बनेंगे। हर पार्ट में से बीस बीस क्वेश्चन होगा। इसमें भी बीस क्वेश्चन आएंगे, इसी पार्ट में से बीस क्वेश्चन आएंगे, इस पार्ट में से बीस क्वेश्चन आएंगे, इस पार्ट में से बीस क्वेश्चन आएंगे और इस पार्ट में से बीस क्वेश्चन आएंगे आपके। तो पांच पार्ट में से आपके टोटल कितने होंगे? बीस इंटू पांच, सौ क्वेश्चन होंगे। कितने क्वेश्चन होंगे दोस्तों? सौ क्वेश्चन होंगे। तो LIBRARY SCIENCE के सौ क्वेश्चन होंगे और जो जनरल पेपर के वो कितने होंगे? पचास क्वेश्चन होंगे। दस क्वेश्चन होंगे बिहार जीके, क्या होंगे? बिहार जीके। दस क्वेश्चन होंगे आपके हिंदी या इंग्लिश में से कोई भी एक सब्जेक्ट होगा आपका, या तो हिंदी लो या इंग्लिश लो। फिर दस क्वेश्चन होंगे आपके मैथ्स के, दस क्वेश्चन होंगे आपके रीजनिंग के और दस क्वेश्चन आपके ध्यान रखना आपके होंगे साइकोलॉजी के। क्या होंगे दोस्तों? साइकोलॉजी के। तो इस तरीके से आपके ध्यान रखना पचास जो क्वेश्चन होंगे वो आपके जनरल पेपर के होंगे। तो जनरल पेपर में बिहार जीके या करंट अफेयर आएगा, हिंदी या इंग्लिश दोनों में से एक करनी है। दस क्वेश्चन मैथ्स होंगे, दस क्वेश्चन रीजनिंग और दस क्वेश्चन साइकोलॉजी होंगे। तो पहला जो पेपर है ये आपका क्या होगा? एलईटी एग्जाम होगा। तो आपका जो फर्स्ट एग्जाम होगा, तीन एग्जाम देने होंगे। जो फर्स्ट एग्जाम होगा वो आपको क्या होगा? एलईटी एग्जाम होगा। ठीक है भाई। तो अब आपके मन में ये सवाल है कि सर एलईटी एग्जाम किसके द्वारा आयोजित होगा? तो आपको ध्यान रखना एलईटी एग्जाम जो आयोजित आयोजित इस आयोजन होगा बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा। ये एलईटी एग्जाम जो है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा आयोजित किया जाएगा। ठीक है ना भाई, परीक्षा समिति के द्वारा आयोजित किया जाएगा। तो ध्यान रखना एलईटी एग्जाम जो बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा आयोजित किया जाएगा, जिसके अंदर आपके डेढ़ सौ क्वेश्चंस होंगे। कितने होंगे दोस्तों? डेढ़ सौ क्वेश्चंस होंगे, पचास अभी पचास जनरल पेपर और सौ सब्जेक्ट के होंगे। अब इसके अंदर ये चीज ध्यान रखना, नो नेगेटिव मार्किंग।
ठीक है ना भाई। एलईटी में आपके नो नेगेटिव मार्किंग, आपके कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, ध्यान रखना। डेढ़ सौ के डेढ़ सौ क्वेश्चन आपको अटेंड करना है। खुशी की बात है कि किसी प्रकार का नेगेटिव मार्किंग नहीं होगा। क्या नहीं होगा भाई? नेगेटिव मार्किंग नहीं होगा। और ध्यान रखना इसके अंदर जनरल कैटेगरी के अंदर, ठीक है ना, तो जनरल कैटेगरी के अंदर पास होने के लिए तो आपको कम से कम 50% जो है सवाल सही होना चाहिए। 50% का मतलब कितने हो गए आपके? 75 क्वेश्चन। तो डेढ़ सौ में से आपको 75 क्वेश्चन आपको एलईटी एग्जाम में लाने होंगे क्लियर होने के लिए। तो जो विद्यार्थी डेढ़ सौ में से जनरल कैटेगरी का जिसके पिचहत्तर क्वेश्चन सही हो जाएगा वो आगे सेकंड और थर्ड पेपर में जो है बैठेगा। किसमें बैठेगा भाई? सेकंड और थर्ड पेपर में बैठेगा, ठीक है। और रिजर्व कैटेगरी है, ध्यान रखना, तो रिजर्व कैटेगरी है तो रिजर्व कैटेगरी जो है कौन से विद्यार्थी इसमें 45% लाना है। 45% का मतलब होता है अड़सठ क्वेश्चन, तो ध्यान रखना अड़सठ क्वेश्चन सही होना चाहिए। तो कहने का मतलब है कि आपका जो पहला पेपर होगा वो एलईटी होगा। क्या होगा? एलईटी। जैसे टीचिंग, टीचिंग स्टाफ के लिए क्या होता है? एस, एस, एस स्टेट होता है नहीं होता है? एस स्टेट होता है नहीं होता है? उसी तरीके से लाइब्रेरियन के लिए लेट एग्जाम होगा जिसके अंदर डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे, लेकिन नेगेटिव मार्किंग नहीं होगा। तो इस पेपर को क्वालिफाई करने के लिए, तो ये क्वालिफाई पेपर है, तो जनरल कैटेगरी के लिए आपको पिचहत्तर क्वेश्चन, 75 क्वेश्चन सही होना चाहिए। रिजर्व कैटेगरी के लिए अड़सठ क्वेश्चन आपका सही होना चाहिए। तो जो विद्यार्थी एलईटी एग्जाम को क्वालिफाई कर पाएगा वो आगे जो दो पेपर और होंगे उसमें जो है पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक है। अब हम बात करते हैं सेकंड पेपर, ठीक है ना भाई। क्या होगा आपका सेकंड पेपर, जिसे हम कहते हैं लैंग्वेज पेपर। क्या होता है दोस्तों? लैंग्वेज पेपर होगा। इसको भी क्वालिफाई करना जरूरी है। तो जो विद्यार्थी एलईटी एग्जाम क्लियर कर लेगा, एलईटी एग्जाम क्वालिफाई कर लेगा, उसका जो सामने ये सेकंड पेपर होगा वो होगा आपके लैंग्वेज पेपर होगा। क्या होगा? लैंग्वेज पेपर होगा, ध्यान रखना। अब लैंग्वेज में ये ध्यान रखना आपके 25 क्वेश्चन जो होंगे वो क्या होंगे? आपके इंग्लिश के होंगे। क्या होंगे दोस्तों? 25 क्वेश्चन आपके इंग्लिश के होंगे और बाकी 75 क्वेश्चन होंगे, 75 क्वेश्चन होंगे, वो आप अपने हिसाब से, चाहे भले आप हिंदी भी ले सकते हैं, चाहे भले आप हिंदी है, चाहे भले कह सकते हैं उर्दू भी हो सकता है, आपका जो भी है, या फिर आप जो है बंगाली, या फिर आपका बंगाली भी हो सकता है। क्या हो सकता है भाई? बंगाली भी। ये आपके चॉइस के हिसाब से है, ठीक है ना, अकॉर्डिंग टू योर चॉइस, ध्यान रखना। तो जो भी आप चॉइस भरोगे आप, तो ये तो कंपलसरी है, इंग्लिश आपके क्या है भाई, अनिवार्य है।
तो 25 सवाल आपके क्या है भाई, ये इंग्लिश के अनिवार्य रहेंगे, लेकिन पिचहत्तर जो क्वेश्चन होंगे वो आपके जो आपका भाषा चुनोगे उस भाषा के हिसाब से आपको करना है। तो टोटल कितने क्वेश्चन होंगे, 100 क्वेश्चन होंगे आपके। कितने होंगे, 100 क्वेश्चन होंगे। लेकिन इसमें भी ध्यान रखना है नो नेगेटिव मार्किंग, ध्यान रखना नो नेगेटिव मार्किंग। इसमें भी आपके ध्यान रखना है नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी, नो नेगेटिव मार्किंग, ठीक है ना भाई। ये भी आपके नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी। और सेकंड पेपर का जो आयोजन है, ये चीज ध्यान रखना, सेकंड पेपर का जो आयोजन है ये आपके ध्यान करवाएगी एग्जाम बीपीएससी। बीपीएससी का मतलब होता है Bihar public, BPSC, Bihar public service commission. तो ये आपके ध्यान रखना बीपीएससी के द्वारा बिहार पब्लिक, जैसे आरपीएससी होता है, ठीक है ना भाई, उसी तरीके से बीपीएससी, आरपीएससी होता है ना राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन, उसी तरीके से बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा इस पेपर, सेकंड पेपर को आयोजन किया जाएगा। अब इसमें क्वालिफाइंग मार्क्स ध्यान रखना, ठीक है ना भाई, क्वालिफाइंग मार्क्स ध्यान रखना, क्वालिफाइंग मार्क्स मिनिमम ध्यान रखना है तीस, ध्यान रखना थर्टी परसेंट, मतलब ये है कि सौ में से आपके तीस सवाल आपके सही होने चाहिए, ठीक है ना भाई। मिनिमम थर्टी परसेंट ध्यान रखना, मिनिमम थर्टी परसेंट आपको लाने हैं, जिसके अंदर आपको नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी, ध्यान रखना। तो जो विद्यार्थी एलईटी एग्जाम में क्वालिफाई होगा उसको सेकंड पेपर देना होगा, जिसे हम कहते हैं लैंग्वेज पेपर। लैंग्वेज पेपर में 25 क्वेश्चन आएंगे आपके इंग्लिश में, ये कंपलसरी है, लेकिन 75 क्वेश्चन है आपकी चॉइस के हिसाब से, जो भाषा आप चुनोगे वो आएंगे। 100 क्वेश्चन होंगे, लेकिन 100 में से आपको 30% क्वेश्चन आपके सही होंगे और आपके इसके अंदर नेगेटिव मार्किंग भी नहीं रहेगी, किसी प्रकार की नेगेटिव मार्किंग आपके नहीं रहेगी। तो 100 में से आपके 30 सवाल आपके लैंग्वेज में ही आपको क्या करना पड़ेगा, क्वालिफाई करना पड़ेगा। तो 30% आपको इसमें नंबर लाना अनिवार्य है, लेकिन नॉन नेगेटिव मार्किंग आपके नहीं रहेगी, ठीक है। उसके बाद आपका रहेगा थर्ड पेपर, ठीक है ना भाई। थर्ड पेपर जिसे आप क्या कहेंगे, मेन पेपर होगा, और इसी पेपर के आधार पर ध्यान रखना, इसी पेपर के आधार पर आपके फाइनल मेरिट बनेगी, इसी पेपर के आधार पर फाइनल मेरिट बनेगी, ध्यान रखना, ठीक है ना भाई। इसी पेपर के आधार पर फाइनल मेरिट बनेगी। अब इसके अंदर ध्यान रखना 80 क्वेश्चन, ध्यान रखना 80 जो क्वेश्चंस होंगे, 80 क्वेश्चंस होंगे वो होंगे आपके सब्जेक्ट के। सब्जेक्ट का मतलब क्या हो गया आपके LIBRARY SCIENCE के अंदर, इसके अंदर आपके क्या आएगा, 80 क्वेश्चन आएंगे सब्जेक्ट का होगा। प्लस इसके अंदर ध्यान रखना 40 क्वेश्चन होंगे, 40 क्वेश्चन होंगे वो आपके जीके के। कितने होंगे, जीके। टोटल आपके 120 क्वेश्चंस होंगे। कितने क्वेश्चंस होंगे, 120।
जो फाइनल जो आपका जो पेपर होगा जिसके अंदर 120 क्वेश्चन होंगे। कितने क्वेश्चन होंगे दोस्तों? 120 क्वेश्चन होंगे, जिसके अंदर 80 क्वेश्चन होंगे आपके LIBRARY SCIENCE सब्जेक्ट के और 40 क्वेश्चन होंगे आपके जीके। जीके का मतलब इसमें 10 मैथ्स भी आएगी, ठीक है ना, 10 आपके रीजनिंग भी आएगी, ठीक है ना भाई, और आपके जो है कह सकते हैं, आ, बिहार जीके भी आएगा आपके, ठीक है ना, और साइकोलॉजी भी आएगा। क्या आएगा? साइकोलॉजी भी आएगा, ये जीके का होगा। तो ये जो एग्जाम है ये भी एग्जाम किसके द्वारा आयोजित होगा भाई? ये भी बीपीएससी के द्वारा एग्जाम होगा। लेकिन इस एग्जाम के अंदर ध्यान रखना है नेगेटिव मार्किंग रहेगी, ध्यान रखना इस एग्जाम में क्या रहेगा? नेगेटिव मार्किंग रहेगी, ध्यान रखना एक चीज, ठीक है ना भाई। नेगेटिव मार्किंग होगी इसके अंदर, नेगेटिव मार्किंग रहेगी आपके पॉइंट पच्चीस, ठीक है ना भाई, एक बटा चार जिसे अपन कहते हैं, पॉइंट पच्चीस आपका नेगेटिव मार्किंग रहेगी, एक बटा चार, ठीक है। चार क्वेश्चंस गलत होंगे तो एक क्वेश्चन आपका सही है वो जो है माइनस हो जाएगा। तो आपका जो तीसरा पेपर है ये जो आपका मेन होगा इसके अंदर 120 क्वेश्चंस होंगे, ठीक है, जिसमें से 80 क्वेश्चन LIBRARY SCIENCE के और 40 क्वेश्चन आपके जनरल पेपर का होगा। लेकिन इसके अंदर नेगेटिव मार्किंग रहेगी 1.5, और ये भी ध्यान रखना बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा आयोजित होगी। तो ये आपका क्या रहेगा, Exam pattern रहेगा। इसको अच्छी तरीके से आप तैयारी करना शुरू कर दीजिए। अब हम बात करते हैं आपके सैलरी और ग्रेड पे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ग्रेड पे। तो ग्रेड पे आपका रहेगा बत्तीस, बत्तीस सौ, तीन हजार दो सौ आपका। तो बत्तीस सौ आपका क्या रहेगा, ग्रेड पे रहेगा आपका, ध्यान रखना बत्तीस सौ आपका ग्रेड पे रहेगा। और फाइनल जो सैलरी है, जैसे ही आप सिलेक्शन हो जाओगे तो फाइनल आपकी जो सैलरी, सैलरी बनेगी वो बनेगी आपके पचास हजार प्लस आपकी जो फाइनल है, जिसमें जैसे आपका बेसिक होगा, बेसिक के अंदर डीए जुड़ेगा, डीए के अंदर आपके एचआरए जुड़ेगा और भी सिटी अलाउंस वगैरह है। क्योंकि बत्तीस सौ को ग्रेड पे होगा, इसके अंदर पहली चीज होती है बेसिक सैलरी, ठीक है ना, बेसिक, आ, आ, बेसिक होगा। फिर बेसिक के अंदर आपके जो वर्तमान में डीए चल रहा है वो डीए होगा, डीए के बाद उसके अंदर एचआरए होगा, एचआरए के अंदर आपका सिटी अलाउंस वगैरह होगा, ठीक है ना भाई, सिटी अलाउंस होगा, फिर उसके अंदर चाइल्ड एजुकेशन का भी होगा, ठीक है ना। तो इस प्रकार से आपका जो टीए होगा, ट्रैवलिंग अलाउंस होगा, तो सब मिला के जितने भी अलाउंस मिलते हैं, बे बेसिक है, डीए है, एचआरए है, सिटी अलाउंस है, टीए है, ये सारे मिलाकर आपके ध्यान रखना कितने होंगे, पचास हजार प्लस आपकी मंथली सैलरी आपको मिलेगी, ध्यान रखना। लेकिन कब मिलेगी, जब आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा दोस्तों। तो ये आपको जानकारी बिल्कुल सूत्रों के अनुसार परफेक्ट जानकारी हम दे रहे हैं। लेकिन जैसे ही आपके पंद्रह जून से पहले नियमावली आ जाएगी उसके बाद आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिल जाएगी दोस्तों, ध्यान रखना।
ठीक है, इसके अंदर आपके जो एज क्राइटेरिया है, तो एज क्राइटेरिया में बता दूं आपको, जनरल व्यक्ति, जनरल व्यक्ति की जो रहेगी आपके थर्टी ईयर्स, ठीक है, थर्टी सेवन ईयर्स, सैंतीस साल रहेगी। और जो भी रिजर्व कैटेगरी है तो रिजर्व कैटेगरी के लिए रहेगी चालीस साल। कितने साल दोस्तों? चालीस साल रहेगी। और फीमेल के लिए ध्यान रखना, फीमेल के लिए अगर वो जनरल कैटेगरी है तो फीमेल के लिए जनरल कैटेगरी है चालीस साल हो जाएगी। और उसके बाद और रिजर्व कैटेगरी है जनरल की, सॉरी रिजर्व कैटेगरी महिला है कोई भी, तो रिजर्व कैटेगरी के लिए कितनी है? बयालीस साल रहेगी। कितनी रहेगी? बयालीस साल। तो जनरल कैटेगरी पुरुष के लिए सैंतीस साल है और रिजर्व कैटेगरी के लिए चालीस साल है। फीमेल में जनरल कैटेगरी चालीस साल रहेगी और reserve category S C S T के लिए बयालीस साल ये रहेगी आपका एज क्राइटेरिया। अब है other states students apply और नेट, नो, ठीक है ना भाई, कोई भी दूसरे राज्य का विद्यार्थी है वो bihar librarian की वैकेंसी में फॉर्म नहीं भर सकता है, ध्यान रखना। अदर स्टेट का कोई भी विद्यार्थी, बिहार के अलावा कोई भी अदर स्टेट का जो विद्यार्थी है वो bihar librarian में कोई फॉर्म नहीं भर सकता है, नो, ध्यान रखना, ठीक है ना। सवाल आपके ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है, other student, other state students apply और नॉट, अदर स्टूडेंट्स के विद्यार्थी बिहार में फॉर्म नहीं भर सकता है। ये वैकेंसी सिर्फ बिहार के विद्या, बिहार के लोगों के लिए है, बिहार के स्टूडेंट्स के लिए है, ये चीज आपको ध्यान रखना। अब स्टूडेंट क्या सोचते हैं, ध्यान दीजिए, ठीक है ना। मैं bihar librarian की ऑनलाइन स्कूल इंडिया ऐप पर या इस यूट्यूब चैनल पर लंबे समय से मैं तैयारी करवा रहा हूं। आज तक ये विद्यार्थी, कुछ स्टूडेंट्स हैं जो बहुत ज़्यादा नेगेटिव सोच रखते हैं, वो हमेशा कहते थे कि बिहार के अंदर वैकेंसी कभी नहीं आएगी, लेकिन मैं आज को बताना चाहता हूं कि एक लाख सत्तर हजार अभी टीचिंग वैकेंसी आ चुकी है और जब टीचिंग वैकेंसी आ चुकी है तो जल्द आपके जो है नॉन टीचिंग वैकेंसी बिहार की वैकेंसी आ जाएगी। तो ये जो नेगेटिव जो सोच रखने वाले विद्यार्थी हैं, नेगेटिव थिंकिंग आजकल स्टूडेंट्स के अंदर बहुत ज़्यादा नेगेटिव सोच है, वो विद्यार्थियों के अंदर बहुत ज़्यादा सोच है। हालांकि कुछ विद्यार्थी हैं, तो पहले विद्यार्थी सोचते थे कि बिहार में वैकेंसी कभी नहीं आएंगी, ये सब झूठ बोल रहे हैं, ये सारी चीज़ें। लेकिन आज आप लोगों को विश्वास होना चाहिए कि बिहार के अंदर टीचिंग पोस्ट की एक लाख सत्तर हजार आ चुकी है। जल्द पंद्रह बीस दिन के बाद आपको बिहार के अंदर बम्पर वैकेंसी सात हजार प्लस बिहार के अंदर लाइब्रेरियन की वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी दोस्तों, ठीक है दोस्तों। अब है आपके मन में सवाल ये है कि, कि ऑनलाइन स्कूल इंडिया का कोर्स क्यों चुने।
आपको पता है दोस्तों कि ऑनलाइन स्कूल इंडिया का कोर्स क्यों चुने। यूट्यूब के अंदर जो है, यूट्यूब के ऊपर बहुत सारे टीचर पढ़ाते हैं, ठीक है ना। लेकिन आपको ऑनलाइन स्कूल इंडिया का कोर्स क्यों चुनना है, क्यों चुनना है? पहली चीज़ तो आपको ध्यान रखना, हमारा जो ऑनलाइन स्कूल इंडिया का एक लोगो है, एक स्टेटमेंट ये है कि पढ़े उनसे जो खुद सेलेक्ट है, ठीक है ना भाई। आप लोगों के उनसे पढ़ना चाहिए जो खुद सेलेक्ट है, जिन्होंने कंपटीशन एग्जाम दिया है, जिन्होंने टॉप रैंक के टॉप रैंक से जो है आपको Librarian बने हैं। तो मैं आपका दोस्त librarian सुमेर सिंह कछावा, मैं आपको आज बताना चाहता हूं कि मैं 2018 वाली राजस्थान ग्रेड थर्ड में टॉप रैंक से मेरा सिलेक्शन हुआ है और मैं वर्तमान में राजस्थान गवर्नमेंट के एक स्कूल के अंदर librarian पद पर काम कर रहा हूं। हालांकि मैंने केवीएस का भी इंटरव्यू दिया, मैंने एनवीएस का भी रिटन एग्जाम निकाला, जोधपुर एम्स का भी रिटन एग्जाम निकाला, अहमदाबाद हाईकोर्ट और भी कम से कम सात आठ एग्जाम के मैंने रिटन एग्जाम निकाले। सो मुझे उस कंपटीशन एग्जाम से बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिली, सीखने को मिली, वही चीज़ मैं आपको अपडेट कर रहा हूँ। और OSI कोर्स क्यों चुने? क्योंकि OSI ऑनलाइन स्कूल इंडिया के अंदर आपको ध्यान रखना है, हर एक टॉपिक का क्या है दोस्तों, एक वीडियो दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है भाई? वीडियो बना हुआ है, हर टॉपिक का वीडियो है। वीडियो के नीचे हमेशा वहां पर क्या है भाई, पीडीएफ है, और पीडीएफ के नीचे उस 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 टॉपिक का क्या दिया हुआ है भाई, टेस्ट दिया हुआ है। ध्यान रखना, वीडियो भी है, पीडीएफ भी है, और उसके नीचे क्या दिया हुआ है भाई, टेस्ट भी दिया हुआ है। इसलिए ऑनलाइन स्कूल इंडिया को आपको चुनना जरूरी है। ये फैसिलिटी आपको ऑनलाइन स्कूल इंडिया के अलावा कोई नहीं दे सकता। सबसे पहले वीडियो, वीडियो के नीचे पीडीएफ, और पीडीएफ के नीचे ध्यान रखना टेस्ट दिया हुआ है। और सबसे बड़ी बात है कि पूरा जो कंटेंट है वो आपके बाइलिंगुअल है। क्या है भाई? बाइलिंगुअल है। बाइलिंगुअल का मतलब होता है दोनों भाषाओं में। ये पूरा जो कंटेंट है आपके दोनों भाषा, दोनों भाषा का मतलब होता है हिंदी और इंग्लिश। ये पूरा कंटेंट हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में है। जो विद्यार्थी हिंदी मीडियम के हैं वो हिंदी मीडियम से लिख सकते हैं, जो विद्यार्थी इंग्लिश मीडियम वो इंग्लिश मीडियम से कंटेंट उतार सकते हैं। और तीसरा ये ध्यान रखना है, हमारे ऑनलाइन स्कूल इंडिया के अंदर बेस्ट कंटेंट है। क्या है भाई? सबसे अच्छा कंटेंट है। और कंटेंट आपको देखना है तो इसी यूट्यूब चैनल पर हमने जो है अपने नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर एक हमने प्ले लिस्ट बना दी है bihar librarian के लिए। तो bihar librarian की तैयारी करने विद्यार्थियों को मैं ये कहना चाहता हूँ, इसी यूट्यूब के नीचे हमने बिहार की जो एक प्ले लिस्ट बना दी है, उसमें जाकर आप हमारे बहुत सारी जो क्लासेस हैं उनको डेमो के रूप में देख सकते हो। आपको पता चल जाएगा कि भाई हमारा कंटेंट कैसा है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ये चीज़ ध्यान रखना है। और जो भी विद्यार्थी bihar librarian भर्ती परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं, मैं आप सभी से कहना चाहता हूं कि हमारा जो कंप्लीट जो कोर्स है वो आपको ध्यान रखना है एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे में आपको मिलेगा, सिर्फ दो हज़ार रुपये में मिलेगा। और आप अभी से तैयारी कर लीजिए। ये जो ऑफर है, ये ऑफर आपके ध्यान रखना प्रथम दो सौ विद्यार्थियों के लिए है।
प्रथम 200 विद्यार्थियों के लिए ये ऑफर है और अधिक जानकारी के लिए आप अभी भी इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं दोस्तों। मैं आपको इस क्लास के माध्यम से ये कहना चाहता हूँ दोस्तों, समय आपके पास बहुत कम है, क्योंकि लाइब्रेरियन बनने के लिए कम से कम मिनिमम चार महीने और मैक्सिमम छः महीने आपको ज़रूरत है। अगर वास्तव में आपको लाइब्रेरियन बनना है तो मिनिमम तीन से चार महीने। अगर आपको लाइब्रेरियन बनना लाइब्रेरियन बनना है तो आपको ध्यान दीजिए, अगर आपने सोच लिया है कि मुझे librarian बनना है, अगर आपको librarian बनना है तो इसको librarian बनने के लिए, librarian में इस भर्ती में सिलेक्शन होने के लिए मिनिमम आपको तैयारी करनी होगी। ठीक है ना भाई? आपको तैयारी करने के लिए मिनिमम ध्यान रखना है, मिनिमम आपको कितने महीने लगेंगे? मिनिमम आपको ध्यान रखना है तीन से चार महीने। मिनिमम आपको ध्यान रखना है तैयारी करने के लिए तीन से चार महीने चाहिए। अगर आपके पास तीन से चार महीने हैं तो आप आराम से तैयारी कर सकते हैं। तीन से चार महीने क्यों कह रहा हूं? क्योंकि शुरुआत के दो महीना, तो शुरुआत के दो महीने में आपका कोर्स पूरा होगा। क्या होगा दोस्तों? शुरुआत के दो महीने में आपको कोर्स पूरा करने में लग जाएगा। तो शुरुआत के दो महीने में तो आपको कोर्स पूरा करने में लग जाएगा और बाकी के जो दो महीने हैं, ठीक है ना भाई, बाकी के जो दो महीने हैं, बाकी के दो महीने में आपको क्या करना है, दो चीज करनी है, रिवीजन करना है और साथ साथ आपको क्या करना है भाई, टेस्ट देना है। जितना ज़्यादा रिवीजन करोगे, जितना ज़्यादा टेस्ट दोगे, इसी तरीके से आपको जो है जीत प्राप्त होगी। तो प्रथम दो सौ विद्यार्थियों के लिए हमने ये फीस रखी है। अभी आपका ऑफर है दो हज़ार रुपये का और वैकेंसी के बाद ये फीस आपके चार हज़ार हो सकती है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और जो भी विद्यार्थी इस क्लास को देख रहे हैं, मैं आप सभी से कहना चाहता हूं कि आप हमारा ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। ऐप के अंदर बहुत सारी डेमो क्लासेस हैं, उन डेमो क्लासेस को जरूर देखिए। तो ऐप को कैसे डाउनलोड करें तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपको सीधा जाना है प्ले स्टोर में। कहाँ जाना दोस्तों? प्ले स्टोर में आपको जाना है और प्ले स्टोर में जाकर आपको क्या लिखना है, ये प्ले स्टोर है, प्ले स्टोर में जाकर लिखना आपको ऑनलाइन स्कूल इंडिया। तो जैसे ही आप ऑनलाइन स्कूल इंडिया ऐप लिखोगे तो आपको ये ब्लैक कलर का लोगो देखने को मिलेगा और इसको ओपन करते ही आप क्या करोगे भाई, आपका ऐप डाउनलोड हो जाएगा, ध्यान रखना। तो आपको प्ले स्टोर में जाकर लिखना है ऑनलाइन स्कूल इंडिया और ये ब्लैक कलर का लोगो आएगा और आप हमारा ऐप डाउनलोड कर लीजिए। और ऐप के अंदर बहुत सारी जो है आपको फ्री जो है कुछ डेमो क्लासेज है वो आपको देखने को मिलेगी। और अधिक जानकारी के लिए आप इस नंबर पे कभी भी कॉल कर सकते हैं और मेरे से बात करनी है आपको तो इस नंबर पे आप कभी भी कॉल कर सकते हैं दोस्तों। और जो भी विद्यार्थी इस क्लास को देख रहे हैं, ये हमारा राजस्थान का रिजल्ट है दोस्तों। अभी हमारा राजस्थान का रिजल्ट है दोस्तों और राजस्थान के अंदर हमने 2022 का पहली बार 2022 का बैच निकाला था और राजस्थान के अंदर हमारे यहाँ से 100 प्लस बच्चों का सिलेक्शन हुआ है। 100 परसेंट सौ हंड्रेड प्लस मतलब सौ से ज़्यादा बच्चों का हमारे यहाँ से सिलेक्शन हुआ है दोस्तों। और अभी केवीएस का भी रिजल्ट आने वाला है और केवीएस की जो है, सॉरी एनवीएस की जो वैकेंसी है वो जल्द वापस आने वाली है। डी ट्रिपल एस बी की भी वैकेंसी जल्द आपको देखने मिलेगी। तो हमारा ये रिजल्ट है राजस्थान के अंदर और आज आपके प्रेम और स्नेह की वजह से आज हम हिंदुस्तान का नंबर टू चैनल हमारा बन चुका है। दस महीने के अंदर आप कश्मीर से लगाकर कन्याकुमारी तक छियालीस हजार LIBRARY SCIENCE के स्टूडेंट्स का एक परिवार बन चुका है और हम आपके लिए हर छोटी मोटी न्यूज़ आपके साथ जो है शेयर करते रहेंगे ताकि आप इस चैनल से जुड़े रहेंगे। तो आप जो भी विद्यार्थी इस क्लास को देख रहे हैं, इस क्लास के जुड़िए आप और आपको हर एक छोटी मोटी चीज़ आपको देखने को मिलती रहेगी। तो मैं आपको दोस्तों ये बताना चाहता हूँ कि आप हमारा जो चैनल जो है OSI FOR LIBRARY SCIENCE है, इस चैनल से आप जुड़ जाइए। ये हमारा जो है रिजल्ट है राजस्थान के अंदर और इस बार हम बिहार के अंदर भी एक शानदार रिजल्ट देने के लिए तैयार हैं। तो जो भी विद्यार्थी इस क्लास को देख रहे हैं, मैं आप सभी से कहना चाहता हूं इस क्लास को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और जरूर कमेंट कीजिए ताकि आपके कमेंट हमेशा मुझे मोटिवेट करता है कुछ नए नए वीडियो बनाने के लिए, कुछ नए नए जो है चीज़ें बताने के लिए जो है मुझे मोटिवेट करता है। तो जो भी विद्यार्थी bihar librarian का तैयारी करना चाहते हैं, पहले सबसे पहले हमारा ऐप को डाउनलोड कर लीजिए और बिहार का जो है छोटा सा हमने कोर्स रखा है सिर्फ दो हज़ार रुपये का। ये प्रथम दो सौ विद्यार्थियों के लिए ऑफर है और अभी से आप LIBRARY SCIENCE पढ़ना शुरू कर दीजिए दोस्तों, क्योंकि बहाली के बाद आपको ध्यान रखना है कि आपको कोर्स कब पूरा होगा, रिवीजन कब पूरा होगा, टेस्ट कब दोगे आप। तो अभी से आप पढ़ना शुरू कर दीजिए। अभी हम रिकॉर्डेड कोर्स पढ़ा रहे हैं ताकि आप जल्द से जल्द नोट्स बना लें, ताकि आपको जो है लाइव क्लास में आपको रिवीजन करने का अच्छा मौका मिलेगा। आपके हर डाउट को जो है सीखने का, हर डाउट को क्लियर करने का मौका आपको लाइव क्लास में मिलेंगे। लेकिन एक बात जाते हुए मैं कहना चाहता हूं, पढ़े उनसे जो खुद सेलेक्ट हो, क्योंकि सफल आदमी ही, एक सेलेक्टेड आदमी ही आपको जो है अच्छी तरह से राह दिखा सकता है, कैसे पढ़ना है, क्या पढ़ना है, ये चीजें आपको सिखा सकता है दोस्तों। ठीक है, इसकी हमने प्लेलिस्ट बना दी है और भी आपको वीडियो देखते रहिए। Thank you very much, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। मैं आपका दोस्त सुमेर सिंह कछावा, पुस्तकालय अध्यक्ष, bihar librarian भर्ती परीक्षा की तैयारी करने वाले सभी विद्यार्थियों को मैं एडवांस में हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। Thank you very much. इस क्लास को पूरे देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और इसी तरह की और क्लास देखने के लिए यहाँ पर आप क्लिक करें। जो विद्यार्थी टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़ पाए हैं, उन टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, वहां से आप जुड़ सकते हैं। और हमारे OSI फैमिली से जुड़ने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि भविष्य में और अच्छी से अच्छी क्लास आपको मिल सके।